प्रश्न तीन, निम्नांकित को दशमलव रूप में व्यक्त कीजिए। प्रश्न तीन का ए, तीन सौ जोड़ साठ जोड़ सात जोड़ छः बटा दस। तो ये है प्रश्न, तीन सौ जोड़ साठ जोड़ सात जोड़ छः बटा दस। तो इसको दशमलव रूप में व्यक्त करना है। तो इन तीनों को जोड़ेंगे पहले, तो तीन सौ और साठ और सात कितना हो जाएगा, तीन सौ सड़सठ। देखिए तीन सौ जोड़ साठ तीन सौ साठ हुआ, सात जोड़ेंगे यानी तीन सौ सड़सठ हो जाएगा, तीन सौ साठ और सात, तो तीन सौ सड़सठ जोड़ छः बटा दस, इस तरह इसको लिख सकते हैं। अब देखिए इसको दशमलव में बदलना है, तो छः बटा दस है यानी ये दशांश के दशांश में है क्योंकि बटा में दस है, एक बटा दस को क्या बोलते हैं, दशांश। तो यहाँ पे छः बटा दस है यानी दशमलव छः लिख लेंगे क्योंकि एक पे एक एक शून्य यानी ये दशांश है, ठीक है। बटा में जब दस रहे तो दशांश बोलते हैं, बटा में सौ रहे तो शतांश, और बटा में एक हज़ार रहे तो हजारवां या सहस्त्रांश बोलते हैं, ठीक है। तो बस यहाँ पे छः बटा दस यानी दशमलव के बाद इसको लिख देंगे छः, यानी दशमलव छः लिख देंगे, तो तीन सौ सड़सठ दशमलव छः हो जाएगा इसका उत्तर। बी, अस्सी जोड़ आठ बटा दस, अस्सी जोड़ आठ बटा दस, तो आठ बटा दस है यानी बटा में दस है, तो इसको दशांश बोलेंगे, यानी दशांश यानी दशमलव के बाद वाला अंक को बोलते हैं, तो दशमलव आठ लिख देंगे, अस्सी दशमलव आठ इसका उत्तर। सी, एक सौ आठ बटा दस, तो दस से भाग दिया जा रहा है, ठीक है। तो देखिए दस से जब भी भाग देंगे तो एक पे एक शून्य है यानी दशमलव के बाद एक अंक होगा, तो दस दशमलव आठ, आठ के पहले दशमलव लगा देंगे यानी दस दशमलव आठ इसका उत्तर होगा। प्रश्न डी, चार पूर्णांक तीन बटा दस है, ठीक है, चार पूर्णांक तीन बटा दस, तो इसको हम लिख सकते हैं, देखिए चार दशमलव तीन बटा दस है, यानी बटा में दस है तो दस दशांश हुआ, तो तीन कहाँ पे रहेगा, दशांश के स्थान पे, यानी दशमलव के बाद, तो इसको लिख लेंगे चार दशमलव तीन। क्या लिखेंगे, चार दशमलव तीन। ई पाँच बटा दो है, तो पाँच बटा दो, तो देखिए पाँच को दो से भाग देंगे, ठीक है, तो पाँच को जब दो से भाग देंगे तो दो दूना चार, देखिए दो बार में लगेगा, दो दूना चार, एक बचा तो दशमलव देंगे तो दस हो जाएगा, तो दो पचे दस, यानी पाँच का पाँच बटा दो मतलब हुआ पाँच का आधा, तो पाँच का आधा क्या होता है, दो दशमलव पाँच यानी ढाई, तो दो से भाग देंगे पाँच को तो दो दशमलव पाँच आएगा। एफ इक्कीस बटा पाँच, तो देखिए इक्कीस बटा पाँच है, यानी इक्कीस को पाँच से भाग देंगे तो पाँच चौक बीस, चार बार में लगेगा, एक बचेगा, इक्कीस में से बीस गया तो एक बचेगा, तो दशमलव देंगे तो दस हो जाएगा, यानी पाँच दूना दस, तो इसका उत्तर आ जाएगा चार दशमलव दो। जी पाँच पूर्णांक तीन बटा पाँच, पाँच पूर्णांक तीन बटा पाँच, तो देखिए पाँच को तो पाँच ही लिख देंगे, अब दशमलव देंगे, अब तीन बटा पाँच यानी तीन को पाँच से भाग देंगे तो तीन तो लगेगा नहीं पाँच से, तो पाँच छक तीस यानी दशमलव देंगे तो तीस हो जाएगा, फिर एक शून्य देंगे तो तीस हो जाएगा, यानी पाँच छक तीस, तो पाँच दशमलव छः होगा इसका उत्तर, ठीक है। तीन तीन को पाँच से भाग देंगे तो दशमलव छः आएगा, और पाँच यहाँ पे है पहले से, तो पाँच दशमलव छः। एच पाँच पूर्णांक एक बटा दो, तो देखिए पाँच को पाँच ही लिख देंगे, अब यहाँ पे दशमलव देंगे, क्यों दशमलव देंगे, क्योंकि एक को दो से भाग देना है, तो एक को दो से भाग देंगे तो एक को एक छोटा है इसलिए दशमलव देंगे, तो एक शून्य देंगे तो दस हो जाएगा, यानी दो पचे दस, यानी पाँच दशमलव पाँच इसका उत्तर आएगा कितना, पाँच दशमलव पाँच।
प्रश्न चार, निम्नांकित संख्याओं को भिन्न के रूप में लिखकर सरलतम रूप में बदलिए। प्रश्न चार का ए शून्य दशमलव एक दो, तो शून्य दशमलव एक दो इसको देखिए कह रहा है कि निम्नांकित संख्याओं को भिन्न के रूप में लिखकर, तो देखिए इसको हम भिन्न के रूप में लिख देते हैं तो बारह बटा सौ हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है, यानी बटा में एक पे दो शून्य देंगे तो शून्य दशमलव एक दो क्या हो गया, बारह बटा सौ भिन्न के रूप में। अब कह रहा है भिन्न के रूप में लिखकर सरलतम रूप में लिखिए। अब चार से कट रहा है, चार के पहाड़ा में दोनों आ रहा है, दो के पहाड़ा में भी दोनों आ रहा है, ठीक है, तो दो से काटेंगे तो दो बार काटना होगा, इसीलिए चार से काट देते हैं। तो चार तिया बारह, पच्चीस चौक सौ, यानी कितना आ गया तीन बटा पच्चीस। इसका उत्तर कितना आ जाएगा, तीन बटा पच्चीस। तो देखिए एक तो उत्तर आएगा बारह बटा सौ और एक आएगा तीन बटा पच्चीस, यानी भिन्न के रूप में आ जाएगा बारह बटा सौ, फिर इसको काटेंगे तो क्या आ जाएगा तीन बटा पच्चीस। बी तीन दशमलव पाँच, यानी इसको हम लिख लेंगे पैंतीस बटा दस, पैंतीस बटा दस, दशमलव के बाद एक अंक है तो एक पे एक शून्य देंगे, ठीक है, दशमलव हटाएंगे तो बटा में। अब देखिए पाँच से दोनों कट रहा है, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूना दस, यानी क्या आ जाएगा इसका उत्तर सात बटा दो। इसका उत्तर क्या आएगा सात बटा दो और पैंतीस बटा दस। सी, सी में है दो दशमलव शून्य, दो दशमलव शून्य, तो इसको हम लिख सकते हैं, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं बीस बटा दस, दशमलव के बाद शून्य है तो दशमलव हटाएंगे तो एक पे एक शून्य आएगा बटा में, क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक है। तो देखिए बीस बटा दस, तो दस से बीस दो बार में कट जाएगा, दस दूना बीस, यानी उत्तर आ गया दो बटा एक। देखिए ऊपर अंश में दो है, हर में कुछ नहीं है तो एक लिख लेंगे, यानी इसका उत्तर आएगा बीस बटा दस और दो बटा एक।
डी चार दशमलव आठ, तो इसको लिख लेंगे अड़तालीस बटा दस, अड़तालीस बटा दस, ठीक है। तो अड़तालीस बटा दस है, तो देखिए दो से कट रहा है दोनों, दो के पहाड़ा में दोनों आ रहा है, चौबीस दूना अड़तालीस, दो पचे दस, यानी इसका एक और उत्तर आएगा चौबीस बटा पाँच। तो एक उत्तर आ गया अड़तालीस बटा दस और एक उत्तर आएगा चौबीस बटा पाँच। ई ग्यारह दशमलव सात, तो इसको हम लिख सकते हैं एक सौ सत्रह बटा दस, ठीक है, एक सौ सत्रह बटा दस। तो देखिए इसका उत्तर आएगा एक सौ सत्रह बटा दस, क्योंकि कटेगा तो नहीं है कोई भी संख्या से, कोई भी पहाड़ा में नहीं आता है दोनों, तो एक सौ सत्रह बटा दस ही इसका उत्तर हो जाएगा। एफ इकतीस दशमलव दो, तो इसको लिख लेंगे तीन सौ बारह बटा दस, तीन सौ बारह बटा दस, ठीक है। अब देखिए दो से कट रहा है, दो पचे दस, दो से ये भी कट रहा है एक, दो पचे दस, दो छक बारह, यानी एक सौ छप्पन बटा पाँच, इसका उत्तर आएगा एक सौ छप्पन बटा पाँच। जी आठ दशमलव चार, तो इसको हम लिख सकते हैं चौरासी बटा दस, क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक है, तो एक पे एक शून्य देंगे दशमलव हटा करके। दो से कट रहा है, दो पचे दस, बयालीस दूना चौरासी, यानी बयालीस बटा पाँच आ जाएगा सरलतम रूप में इसका उत्तर।